हेलो, आप सभी का मैं फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। दोस्तों, एक नोटिस काफ़ी तेज़ी से वायरल हुआ ग्राम सचिव एग्जाम को लेकर, लेकिन वो फेक नोटिस जारी कर दिया गया है Hssc के द्वारा, क्योंकि Hssc की साइट पर एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया, उसकी वजह से उसमें स्पष्ट क्लियर ये बोला गया कि वो फेक नोटिस है, साइट पर ही कोई नोटिस आए तभी विश्वास करें। तो भाई हमने भी वीडियो डाली उस नोटिस को लेकर कि भाई एग्जाम होगा अप्रैल महीने में, उसके लिए हम भी आपसे माफ़ी चाहते हैं क्योंकि वो फेक न्यूज़ है। और बहुत सारे यूट्यूबर हैं जिन्होंने डाली है, पेपर में भी खबर आई तो वो फेक साबित हुई है, तो इसके लिए हम फिर से आपसे माफ़ी चाहते हैं। लेकिन आप मुझे एक बात बताएं, अगर आप किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं, जब आपकी एग्जाम डेट डिक्लेयर कर दी जाएगी, क्या आप जब ही एग्जाम की तैयारी करेंगे? मानकर चलते हैं कोई बाई चांस मार्च महीने में कोई बड़ा एग्जाम हो जाए तो फिर आप क्या करेंगे? ये जो 27-28 तारीख डिक्लेयर की गई है हरियाणा पुलिस के लिए एग्जाम हो सकता है, और मानकर चलते इस तारीख को आपका एग्जाम हो जाए तो भाई आप क्या कर लेंगे एक महीने में? तो मेरा कहने का मतलब यही है कि एग्जाम आज हो, 10 दिन बाद हो, 20 दिन बाद हो, महीने बाद हो, आप पढ़ते रहें, तैयारी करते रहें, आगे बढ़ते रहें। क्योंकि मैं आपको एक ही बात बोलूँगा, ये मौके बार बार नहीं मिलते हैं। मेरा जो मकसद है केवल आपको जागरूक करना है। जिन भाइयों ने पढ़ाई छोड़ दी है वो पढ़ाई ना छोड़ें, जो आपके वीक पॉइंट है उन्हें क्लियर करें। दूसरी बात मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, बाई चांस हरियाणा पुलिस से अलग या फिर कोई दूसरे एग्जाम की डेट डिक्लेयर कर देती है Hssc मार्च महीने में, तो भाई ये तो आपका अप्रैल से भी पहले एग्जाम हो जाएगा, फिर आपके लिए परेशानी बन जाएगी। क्योंकि कुछ साथियों ने मेरे पास कमेंट करी कि कुछ जानकारी नहीं है, वैसे ही वीडियो बना देते हैं। तो भाई मैं उनसे बोलना चाहता हूं, अगर आपको लगता है इस चैनल पर कोई भी जानकारी नहीं है तो आप इस चैनल पर वीडियो ना देखें। बाई चांस मेरे से गलती हुई है, गलती जानबूझकर नहीं होती है, एक ही कारण था इस गलती का, क्योंकि हमने पहले दिन जब इस वीडियो को डाला था कि भाई ये लेटर जारी किया गया, तो उस समय मैंने बोला था अपनी वीडियो में कि ये फेक है, क्योंकि एक दिन पहले मैंने वीडियो डाली थी। लेकिन दूसरे दिन जब सुबह सुबह पेपर में ये खबर आई, सभी पेपर में ये जानकारी आई कि भाई एग्जाम की ये डेट डिक्लेयर की गई है, तो हमें लगा कि एक पत्रकार, दो पत्रकार, यानी कि सारे पत्रकार गलत नहीं हो सकते हैं, क्योंकि ये जानकारी बिल्कुल ठीक है अब तो मेरे हिसाब से, तो अब आपका एग्जाम पक्का होगा। लेकिन Hssc ने वो नोटिस डालकर वो भी डिक्लेयर कर दिया, मतलब क्लियर कर दिया कि कोई एग्जाम नहीं है। हो सकता है Hssc मार्च महीने में कोई एग्जाम ले ले। तो भाई बस इतना ही आपसे कहना चाहूँगा कि एग्जाम आज हो, कल हो, कभी भी हो कोई भी एग्जाम, आप केवल पढ़ लें, मौके बार बार नहीं मिलेंगे, बाद में सीटी लागू हो जाएगा, इतनी भर्तियां भी नहीं आएंगी। ये आपके लिए आखिरी मौके हैं, इनका फ़ायदा उठाएं, रोजगार प्राप्त करें। और एक समय होता है पढ़ाई के लिए, और जब ये समय निकल जाएगा फिर आपका वैसे ही मन नहीं करेगा। और भटकाने वाले तो आपको बहुत मिल जाएंगे इस दुनिया में, गाइड करने वाले बस एक दो ही नज़र आएंगे। तो जो आपको सही, मतलब जो आपको सही जानकारी देते हैं उनके साथ जुड़े रहें, आगे बढ़ते रहें। तो बस फिलहाल के लिए इतनी ही जानकारी, और मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो आप एग्जाम की तैयारी करते रहें। और आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।